स्रिष्टो या सर्गरूपा जगदमन विधू पालनी आचरोद्री संगारेचा पियस्या जगदमिखलम किरड़नम्या पराख्या और इसी तरह करम से आगे भी नौ दिनों तक करते रहेंगे इसके लिए प्रारंब से लोग ब्रत रह करके कुछ लोग फलार रखते हैं हमारे अंदर जो काम, कुरूद, लोब, मोहरूपी जो राक्सस हैं उनका जो बिनास वो और भगवती सक्ति के हम पूजा करने के बाद हमारे अंदर Sumter सात्etic energy सात्विक उउर्जा का प्रणृव रूप्साइद के नव Б30 का पूजन करने से पूजन करने प्रांद मश्कार्णीयों जैसे कि शार्दे नवरातर की पावनबेलया शुरू हो गई हैं और सभी भक्तों ने अपने घरों में घटि स्थापना करके देवी की पूजा आरादना शुरू कर दिया, लेकिन इस बीच कई लोगों के मन में सवाल होता है कि आखिर किस तरह से देवी की आरादना की जानी चाहिए, कैसे पूजा आर्शना होनी चाहिए, कुछ इसी तरह के सवालों के जवाब के लिए आज हमारे साथ है, वैदिक ब्राहमन सभा दहरदून के उपाद्यक्ष और स्री परशुराम चतुरुवेद विद्याले के प्रधाना चाहरे, जो तीशा चाहरे, भरत राम तिवारी जी, तो तिवारी जी सबसे पहले उत्राखन की नौनी प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत-बहुत स्वागत है, धन्यवाद जी, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, तीवारी जी, हमारे साथ पुराने समय से जुड़े वे हैं, अमरुजाला के समय से, और आज हमें स्वभाग्या प्राप्त हुआ कि अपने ऑफिस में स्टूडियो में बिठा के हम उनसे वारतालाब कर रहे हैं, और हमारा पहला सवाल यही है कि शाद्य नवरात्र का क्या महत्व है? स्रिष्टोया सर्ग रूपा जगदमन विधो पालनी आचरोद्री संगारे चा पियस्या जगदमिखलं किरडनं या पराख्या पश्यंती मध्यमाथो तदुन भगवती वैखरी वरन रूपा सास्मद वाचाम प्रशन्ना विदिहरिगिरीशा राधितालं करूतू आप सभी लोगों को नौरात्री परव की हारदिक शुब कामनाएं आज कल ये नौरात्री परव चल रहा है और इस हारद्य नौरात्रे प्रारम हो चुके हैं 15 अक्टूबर से और जैसे कि इसके विशे में मारकंडी पुराण में आता है इसके लिए प्रारमब से लोग ब्रत रह करके कुछ लोग फलार रखते हैं और कुछ लोग कहीं कहीं ऐसी पर्था भी है कि एक समय लोग अन्द का भोजन करते हैं और नौ दिन तक अपने घर में अखंड जोती जलाते हैं देवी के निमित क्योंकि देवी हमारी प्रकृति सुरूपा है और महाकाली, महालक्षमे और शर्ष्वती के तिनों रूपों को बन करके जो राधना की जाती है यम चिंत्यते कामम तम तम प्रापनूति निश्चेतम जो जिस कामना से भगवति का पूजन करते हैं कामना करते हैं उनकी कामना भगवति पूर्ण करती हैं और इस प्रकार से हमारे यहां जो नो का अंक है वो पूर्णांक है तो देवी के भी नो को देने वाली है और कल्योग में कलो चंडी बिनाय को ऐसा आया है मारकंडे पुराण में कि कल्योग में भगवान गणेश और देवी की पुजा की प्रधानता है और इसी उसके रूप में जो हैं भगविती का नो दिन तक आराधन करते हैं जी इसके महत्तु पर अगर प्रका मिला करके नौरात्र बनता है और दसेरे के दिन जो है देवी का पुजा करने के बाद विसर्जन किया जाता है तो यह भगवती का जो चरित्र है प्रथम और मध्यम और उत्तम चरित्र में तीन चरित्रों में उसका व्याख्यान साथ सो असलोकों के माध्यम से मारकंडे कुछ पीडित रहे परेशान रहे तो मेधामुनी से उन्होंने इसका उपाई पुछा और मेधामुनी ने जो है देवी का जो चरित्र है उनको सुनाया कहा कि भगवान की जो है सभी देवताओं की सक्ति से भगवान विष्णु और ब्रह्मा और शिव की सक्ति से जो है उन पूजा करते हैं, पूजा का जो महतो है, हमारे अंदर जो काम, कुरूद, लोब, मोहरूपी जो राक्षस हैं, उनका जो बिनास हो और भगवती सक्ति के हम पूजा करने के बाद, जो है, हमारे अंदर सात्विक उर्जा का प्राधुर्भाव होता है, और सात्विक उर्जा से ये मोसम भी बदल रहा है, संदिका मोसम है, सरद रितो आ रही है, और ये बर्षा रितो चली गई है, तो इस समय खान पान में विसे इस ध्यान देना चाहिए बैज्ञानिक मैटों को देखते हुए उससे भी जब हम साधा भोजन करते हैं या बरत रखते हैं तो हमारे सरीन में जो ब्यादियां होने की कोई ऐसे केटानू आ जाते हैं जिससे ब्यादियां उत्पन होती है तो बरत रखने से सरीर की सुद्धी होती है सरीर निर्मल हो जाता है बरत रखने से और आत्मा भी पवित्र रहती इसलिए नोरात्र बरत करते हैं और पूजा अर्चना इस दोरान कैसे की जानी चाहिए देए पूजा अर्चना का ऐसा है कि पहले दिन जो है घर्ट अस्तापन होता है सभी लोग तो ब्रह्मनों को बुला कर पूजा नहीं कर सकते कुछ लोग अपने आप स्वेम भगवती का पाठ करते हैं तो घर में प्रातक आलसना संद्या नित्यकर्म से निविड़त हो करके अपने गर में ज क्रीव होती नारियल में कलस में नारियल लगा करके उसका पूजन का विधान है लेकिन अपने आप ऐसा है कि पहले कलस में गंगाजल डाले और गंगा जल डालने के बाद उसमें फिर साधा जल भरे उसके अंदर जो है सुपारी और शिका इत्यादी रख सकते हैं और चावल फूल इत्यादी उसमें डाल करके आम के पिपल बढ़ के पत्ते पंचिपलो जो बूलते हैं उनको लगा करके उसके उपर नारियल अखंड जोती के विवस्ता करें जोती जलाएं और नव दिन तक वो जलती रहे और फिर जो है हिंदी में भी पढ़ सकते हैं जो लोग संस्क्रिट नहीं जानते हैं तो उसका करम है कि का एक दिन जो है पर्थम चारितर दूसरे दिन मध्यम चारितर और तिसरे दिन उत्तर चारितर का पाठ भी कर शकते हैं कुछ लोग प्रती अध्याई प्रती दिन पढ़ते हैं कभी कभी दो अध्याई भी पढ़ लेते इस नौ दिन में जो है पूरी चंडी पूरिन कर देते हैं और जो ब्रामन लोगों से कराते हैं तो ब्रामन लोग उसको संपुट पाठ जो अगर कन्या पूजन का जो विधान है अगर आजकल के टाइम में इuft आप देखते हैं मतलब एक सवाल मेरा इससे हटके है कि कन्याओं की बहुत ज़्यादा कमी नजर आती है लोग एक दूसरे के घर में अपनी बेटियों को कन्याओं को भेजना पसंद नहीं करते हैं तो ऐसे में वो प्रशाद कहां किसको किस रूप में बाटा खिलाये जा सकता है हमारे हां जो प्रधानता है दो साल से और दस वर्ष के बीच की कन्याओं का पूजन करने का विधान है दो वर्ष की तीन वर्ष की और दस वर्ष के अंतराल तक की जो कन्याओं है वैसे नो कन्याओं को जिमाना चाहिए उनकी पूजा करनी चाहिए क्योंकि मात्रिशक्त कि पूजा करना है यत्र नार्यस्त पूजन्ते रमंते तत्रदेवता है नार्यों का सम्मान तो हम बहुत पहले से करते हैं और देवियों के रूप में उनकी पूजा करते हैं कन्याओं की उनके चरन दुलाएं उनका तिला कित्यादी करके उनको कुछ उनको उपाहर भी दे सकते तो और कन्याएं करने का विधान है यदि नो क हन्याइ通 स्काऊनम है तो तीन कंठया का पूजन आप दसक् Donc dro कर सकते हैं महाकाली महालक्षी में मार्शो स्रसुति की रूप में यदी दे मिल जये तो ँनका तेनों का पूजन करने से शरपन को दूसे नो कंझी बहुत जादा कमी हो अबन नें सुना कि एक पूजना कर सकते हैं मिदि विदान से और यह नो कंन्याओं के बरावर इस आपको सबस सब्सक्राइक तो सबस्सक्राइब विद्धिया नहीं सकते आज मैंगी फीश हैं microbes तो बच्चों के निसुल्क शिक्षा देख्षा होती है वहांपर और बेईद पारण जो एचारों बेदों का विद्याले हमारा है हमने तो यह सोचा था कि हम चारों बेदों के शिक्सा बच्चों को देंगे यहाँ पर लेकिन बरतमान में देखते हुए जो है सुकले जुरुबेद की ज्यादा मांग है हमारे यह कर्मकांड में और हर जगा जो बच्चे वो बेद पढ़ना शुकले जुरुबेद पढ़ना जो है वो करते हैं तो और बेदों के उनके अनिच्छा है जैसे साम बेद है अथरो बेद है रिग बेद है हर जगए काम नहीं आते ये बेदर मंत्र जो है, कई बड़े एग्यानुष्टान है, तो वहां उनको बलाये जाता है, लेकिन शुकले जुरुबेद वाले सभी जगा कर्मकानदर फूजा फात करा सकते हैं, तो लोग शुकले जुरुबेद ही लेते हैं, बाज़सने जो साका है उसका अध्यन हम करात और प्राता काल हमारे यहां बचे शाड़े चार बजे प्राता काल विद्याले में उठ जाते हैं और फिर अश्ना नित्यादी के बाद पांच बजे प्राता हर मैने बारो मैने जो है संध्या में बढ़ते हैं और शाड़े पांच बजे पौने छे बजे तक वो संध्या तो एक मात्र उत्रा खंड में ऐसा विद्याले हमारा है जो सस्वर बेद पाठ कराता है और हमारे बचे स्वरसहित पाठ करते हैं और मेरे जहां तक जानकारी है मैं विद्वत सभा उत्राखंड विद्वत सभा का पूरी उत्राखंड का उपाध्यक्ष 6 साल तक रहा तो जितनी मेरी जानकारी है ऐसा उत्राखंड में कोई विद्व यह बिद्याले मैं ऐसे लिए नहीं करा कि मैं वहां का प्रदानाचारिय हुए हम चलाते हैं लेकिन ऐसा कोई बिद्याले बड़े-बड़े लोग निदेशक लोग हमारे यहां आए बड़े-बड़े संस्कृत के विद्ध्वान आए उन्होंने का कि उत्राखंड में और ऐसे बच्चे कहीं पर नहीं है जैसे हमारे यहां है और जैसे उनका नित्य कर्म है अनुसासन है तो ऐसा और विद्याले में देखने को नहीं मिलता है तो बेदों का पाट करते हैं बच्चे तिरकाल संद्या करते हैं तिरकाल संद्या सामान्य तक सभी लोग नहीं कर सक करते हैं दो काल की तो हम लोग सब करते हैं पर तरिकाल की संद्या मध्यान संद्या भी जो है अमारे यहां होती है और बच्चे अनुसासन में रहते हैं बेद पाट करते हैं और उनको सुकली जुरुवीद के जो चाली सद्याइवीद का है वो बारवी तक जो है उनको पढ़ाया जाता है चैसे आयू से किस आयू वर्ग तक हमारे यह पांच वी पास बच्चे हम लेते हैं पांच पास और उनकी लगभग आयू 11-12 साल के आसपास होती है पांच वी पास और बारवी करके हमारे यहां से ो बथ बच्चे आते हैं उनको माप वापिस देतें माता मि यह पाहे उनके भी पाहाई उत्यां और निसुलक उनको पढ़ाते भी हैं पुस्तके में देते हैं बोजन आवाज सब हमारे होता है माता पिता से आज तक हमने किसी भी बच्चे का आज तक एक रुपया भी नहीं लिया कितने बच्चों को हर साल दाकिला मिलता आपके और क्या परकरिया उसकी क्या से चुनते हैं बच्चों को जो अहम परिक्सा लेते प्रवेस परिक्सा होती है और प्रवेस परिक्सा के द्वारा लग भग हमारे उनकी बपास है नहीं एंटनी बेवस्ता रखनी की ब़ोस्ता नहीं है चात्रवास में सीमित शीटे हैं चालिस बच्चे अंदर रह सकते हैं, उनका रहना खाना हम कर सकते हैं, वहाँ जगे नहीं रहने की, इसलिए जब जगे मिल जाएगी तो अभी हम सरकार द्वारा मांग भी कर रहें कुछ हो, सरकारी भावन खाली हैं, और उसको प्रियास किया जा रहा है कि अगर वो हमें दगे बजन भी हैं, हमारे यह बोनान दाता भी हैं, हर मैंने थोड़ा बहुँझ ना कुछ खाद्या, सामागरी जो हैं, हमारे यह पांधारा कराते हैं, घ्ढारे टो भंडारे से, जो आए होती जो पैसा देते हैं, Saaadha 3000 रूपय बंडारे का प्रतिजिन लेते हैं जो कुल कराते हैं किसी की बच्चे का जन्मदिन है किसी की विवारा के सालग्रह है कोई अपने माता पिता के पुनितिति पर ब्रम भोज कराते हूं तो साड़े तीन अजार रुपे हम उन से लेते हैं बोजन बनाते हैं तो उसमें थोड़ा बहुत बचता है उससे हर लेते हैं कुछ संस्ता है हमें दान भी देती है तो उससे अभी चल रहा है अभी कुल कितने बच्चे आपके अभी हमारे करीब इस समय जो है पचास के करीब बच्चे हैं उन में से कुछ ऐसे भी होंगे जिनके माता पिता नहीं होंगे यहां ऐसे बच्चे भी है जिनके माता पिता नहीं है इसे बिच्चे और अगर कोई सज्जन कोई लोग आप लोगों को मदद करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं अब बता दिश्री प्रकास नगर देरा दुन गोविंद गड़ के पास ही है थोड़ा पहले वहां पर विद्याले चलता है वो प्रितल में कोई नंबर कोई एड्रेस कोई वेब साइट और कोई बताना चाहें मोबाइल नंबर लिख सकते हैं नंबर है 941-575710 इस नंबर पर परवेश के लिए या साहिता के लिए किसी परकार की जो बात है तो उसके लिए संपर्क किया जा सकता इस नंबर बहुत ही शुब काम है नेक काम है सरकार को भी मदद करनी चाहिए इस तरह के भवन देने चाहिए जहां इस तरह के बच्चों का भविश्य भी उजलो रहा और सासत अपनी संस्कति को भी बढ़ावा मिल पा रहा है और आप यहां पर आया तो एक सवाल पूछे भीना मैं जाने तो नहीं दूंगी कि शादी के जो साहे हैं वह भी कि बचे और इस साहिए के साधे चतुर मासा में हमारे यहां बिवा के मुर्थ कमी ही मिलते हैं क्योंकि जब सुर्या दक्षिनायन हो जाते हैं यह करीब जो है अपना 15 जोलाई से लगभग बिवा के मुर्थ नहीं है और देव उठानी 81 जब आती है 23 नौंबर किस बार है तो अब तक तो साहिए के मुर्थ नहीं है लेकिन लोग कुछ लोग नौरात्री के परव के वुझे से भी बिवा कर देते हैं और दसरा जो है बिन उसके सुजाई भी बिवा हो सकता है और पूछ्य मुर्थ है दसरे भी लोग साधिया करेंगे वैसे 23 नौंबर के बाद ही साध साधियों के कोई मूर्त नहीं है लेकिन 14 जनवरी मकर शंक्रांती पर उसके बाद जो है जनवरी पूरा फरवरी और 12 मार्च तक साधी के साहे लग वग लेकिन आप बता रहते हैं कि इस बार आगे चलके जुलाई कौन समय है पिर इसके बाद जो है 12 मार्च से चैत्र अप्रेल में सब्सक्राइब 20 Prim S. All को सुक्रायस्ते हैं और दो मैना करीब सुक्रास्तों 2 मेना कुछ दिन रहें लेंगी to 7laws बार चुरा मान लिजा आप पहली मैसे समझ लिजे मैं और साहे के विवा के दिन है और उसके बाद फिर आगले साल नौंबर में हूँ दोजार चोबिस में अच्छा काम कर रहा है और मैं तो आप से बहुत पहले से भी मैं आपके बारे में जानता हूं सुनता रहता हूं आपको बहुत अच्छे अच्छे अवार्ड बहुत उचस्तर पत्रिकारिता पर मिले आपने पहले अख़बारों में भी अमरुजाला में और अन्य अख़बारों में भी काम किया और अब स्वयम का चैनल चला रही है ये बहुत बड़ी बात है और कठिन से कठिन जगे जाकर के पाढ़ों में गाओं में आप जाती हैं वहां से अपना इंटर्विव लेती हैं लोगों का तो यह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आपकी पूरी टीम को मेरी वर से बहुत बहुत बदाई धन्यवाद और आगे भी आप इसी तरह के कारे करते रहें नारे का सम्मान आपने पहले भी नारे के लिए बहुत काम किया मैंने बहुत आपके बारे में पढ़ा जानता भी हूं तो ऐसे ही आप उत्रोतर ऐसे कारे में प्रगति करते रहें और इसी तरह करते रहें तो इसके लिए बहुत-बहुत आपको सुब कामना है आपका बहुत-बहुत आभार और इ